हलो गाइज आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल बंसिदर फैशन पॉइंट में आज हम बात करने आए हैं जेक मशीन के बारे में जो की E2 से रिलेटेड है E2 problem बहुत सारे लोगों को आ रहा है और उन्हें पता नहीं है कि E2 problem आता क्यों है तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि E2 problem आता क्यों है तो हम सबसे पहले ये बात जान लेते हैं कि E2 problem होता क्या है और ये मशीन में क्यों आता है इसका आने का कारण क्या है तो सबसे पहला कारण इसका ये आता है कि हमारी मशीन पे हमें चलना पड़े का थोड़ा नीचे मशीन के नीचे से ये problem related है देखिए ये जो second number की cable आ रही है ये cable हमें लेके जाती है नीचे मशीन के नीचे इस प्रकार से अब हम आ जाते हैं तो इसे मैंने ये जैसे ये जो डबबा था मैंने खोल लिया है खोल के नीचे रख लिया है क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना बने इस कारण से मैंने इसे खोल लिया है अब देखिए E2 प्रॉब्लम आने का सबसे पहला कारण आता है कि ये बॉक्स कहीं खराब तो नहीं हो गया है तो E2 आ जाएगा अगर आपका ये बॉक्स खराब हो गया दूसरा कारण ये होता है कि अगर ये cable भी खराब हो जाए तो भी E2 प्रॉब्लम आ जाएगा और तीसरा कारण ये होता है इसमें आपको इस प्रकार से जो मैंगनेट दिख रहा है ये देखिए ये जो प्लास्टिक का है इस पे एक मैंगनेट लगा हुआ है आपको दिग्या होगा ये जो मैंगनेट लगा है ये मैंगनेट खराब हो जाए तो भी E2 प्रॉब्लम आ जाएगा और ये मैंगनेट जिस जो पे लगा होता है इधर एक छोट इसी IC होती है देखिए आपको IC दिख रही होगी ये IC पे से इस प्रकार से चलता है तब हमारी मशीन की स्पीड चलती है और हमारी मशीन इजिली चलती है और हमारी मशीन में अगर ब्रेक नहीं लगता है तो भी ये प्रॉब्लम इसी चीच की है अगर मशीन में आप मुझे कमेंट्स ऐसी बहुत सारी आई है जिसमें करा है कि मशीन में ब्रेक नहीं लग रहा है तो ब्रेक क्यों नहीं लगता है ये भी बात जान लीजिए आप इसमें जो मैगनेट है देखिए ये जो मैगनेट है ये जो मैगनेट है ना छोट असा ये मैगनेट खराब हो जाता है तो हमारी मशीन में ब्रेक नहीं लगता है तो आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे हमारी मशीन में E2 प्रॉबलम क्यों आता है और हमारी मशीन में ब्र बाइ बाइ